हम सबको पता है कि जैसे मोबाइल में अगर बैकग्राउंड में खूब सारी ऐप्स रन कर रही हैं तो आपके मोबाइल की बैटरी जल्दी ड्रेन हो जाएगी। सिमिलरली अगर आपके दिमाग में खूब सारे थॉट्स चल रहे हैं रेपिटेटिव लूप में तो इवेंचुअली आपकी एनर्जी भी ड्रेन हो जाएगी। तो जैसे मोबाइल की एनर्जी ड्रेन होने से बचाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, उन सारी ऐप्स को बंद करने की कोशिश करते हैं जो बैकग्राउंड में एनर्जी वेस्ट कर रही थी। सिमिलरली अगर आप अपने थॉट्स को, जो रिपीटेटिव थॉट्स हैं, उनको कम कर पाओ तो eventually you can save a lot of energy and you can feel energetic throughout the day. अब इसको करने का सिंपल तरीका है कि जब आपको ऐसा फील हो कि आपके दिमाग में ओवरवेलमिंग थॉट्स आ रहे हैं, बहुत सारे थॉट्स रिपीट हो रहे हैं and you are not able to understand कि क्या करें, तो आप एक सिंपल सा काम करो, आप फिजिकल एक्टिविटी में इन्वॉल्व हो जाओ। फिजिकल एक्टिविटी मतलब स्पॉट जॉगिंग करने लगो, या पुशअप मार लो, या सीढ़ियाँ चढ़ लो, और अगर पॉसिबल हो तो जिम जाओ, right. So the point is any physical activity actually helps you in decreasing the number of repetitive thoughts. तो उससे दो फायदे होंगे, एक तो आपकी एनर्जी सिक्योर्ड रहेगी, ड्रेन नहीं होगी, और इवेंचुअली आपको जो हेल्थ बेनिफिट्स मिलेंगे वो अलग।